क्या आपको याद है Istri 2 का वो सस्पेंसफूल एंडिंग सरकटे के अतंक ने हम सब को एक ऐसे क्लिफ हैंगर पे छोड़ दिया है जो हम भूल नहीं पाएंग जहां Theory 1 कहती है कि क्या सरकटे की वापसी होगी ये बहुत बड़ा सवाल है और अभी Istri 3 के न्यूज के साथ इसके Fan Theories और Speculation का सुनामी आ गया है जहां पर भाई Theory 2 कहती है कि राजगुमारा उर्फ विकी के पास बहुत खतरनाक पावर्स हैं तो आज की इस वीडियो में हम उन सबसे wild और mind-blowing theories को explore करेंगे जो आपको सोचने पर मजबूर कर देगी कि सच में ऐसा भी हो सकता है मेरा तो दिमाग ही काम नहीं कर रहा है भाई तो seat well लगाओ क्योंकि ये ride बहुत thrilling होने वाली है तो चलो कर डालते हैं तो सबसे पहला थियोरी जो हम discuss करेंगे वो वर्थ है और discuss करने के लायक भी है जो है सरकटे की वापसी देखो इस तरी 2 के end में हमने अक्षे कुमार को देखा जो पागल खाने में थे और एक रहशमाई बरतन से कुछ powers को इनहेल कर रहे थे जो बाद में ये monster से possessed हो जाते हैं जिससे मैंने ये theory बनाई कि इस तरी 3 में सरकटा और भी powerful होकर लोटेगा लेकिन यहाँ पर बात थोड़ी interesting हो जाती है और यहाँ पर theory ये है कि सरकटे की वापसी इतनी simple नहीं होगी मतलब कि क्या पता वो बोड़ी सरकटे के पुनर जनम के लिए एक खबजा हो बलकि एक male हो एक तरह से अपने वंसर्स को चलाने का क्या साबित करना चाहता है तू और इसके साथ ही सरकटे के सूपर नेचुरल्स पावर का भी देखो भाई ये निया सरकटा और भी भयंकर दुस्मन बन सकता है Human Intelligence और Ghostly Strength के साथ हाँ तो भाई Theory 2 है विकी के बारे में देखो इस्तरी 2 में विकी के कुछ ऐसे unique abilities दिखाए गए हैं जिनसे वो सरकटे से बचता है और हाँ याद करो इस्तरी ने अपने बाडी को विकी के साथ मर्ज भी किया था क्यूं? क्यूंकि सरकटे के एरिया में जाने के लिए और आप लोग अपने तरीके से उसको सरकटे का पताल लोग बोल सकते हो क्या पता जो merging हुई थी उससे विकी पर एक lasting effect रहा हो और उससे खूद supernatural powers मिल गई हो क्या विकी evolve हो रहा है एक protector में future threats के against या सायद वो खूद एक half supernatural being बन रहा हो भाई तुम ही सोचो विकी 23 में कुछ नए powers discover करे जैसे की high tended senses, strength या फिर दूसरे किसी भी spirit से बाद करने की ability और इससे ये अपने टाउन का guardian बनने का stage set कर सकता है वो भी supernatural threats से बचते हुए क्या विकी के नए powers के unit ended consequences हो सकते है जो उस super natural का target बना दे अब बात करते हैं एक theory की जो बहुत interesting है मतलब की बहुत जो history 2 के बाद से बज में है जहां history के बेटी के बारे में सारी चीजे सामने आ जाएगी तो अब topic पे वापस आते हैं जो है history ने उस moment पे अपने आपको reveal क्यों किया और सबसे important उसने विकी और उसके गैंग की मदद क्यों की सरकटे को हराने में देखो यहां पर मेरा मानना है कि history का एक बड़ा plan है क्या पता history जानती थी कि सरकटा को हरा कर वो town के सारे लोगों का trust जीत सकती है और उन लोगों से बदला ले सकती है जिन लोगों ने उसके साथ गलत किया था या सायद history अपनी बेटी सी को prepare कर रही है town के नए supernatural guardian के तौर पर जहां पर अपनी जगा लेने के लिए देखो भाई ये एक fascinating conflict को lead कर सकता है history के तीसरे पार्ट में यहां विकी और उसके दोस्तों को decide करना पड़ेगा कि वो इस तरी पर trust करे या फिर नए और भी unpredictable एनिमी का सामना करे देखो अब यहां पर theory 4 एक twist सजेस्ट करती है इस तरी 3 के लिए जो है एक नए supernatural entity का introduction देखो सरकटे का मौत या कम से कम उसके temporary defeat के बाद मेरी सोच यह है कि एक नए spirit या monster introduce करें यह जो entity होगी वो town के किसी history या फिर past के किसी गाउं से जुड़ी हो सकती है जो है नए folklore और cultural elements को storyline में लाते हुए क्या पता यह एक नए बिंग एक single entity ना हो बलकि यह spirit का एक collective हो या फिर एक सवाल सायद एक प्राचीन देवता जो सरकटा और इस्तरी की लड़ाई से नाराज है यह इस्तरी के universe को expand कर सकता है नए characters, नए locations और बिल्कुल नए scares को introduce करते हुए तुमने इस्तरी 3 में यह notice किया होगा कि टाउन के कई ऐसे लोग हैं जो सरकटे की evils के vessels बन रहे हैं एक network of species और attackers create हुए जो वीकी और उसके दोस्तों के against काम कर रहे थे यह सिर्फ stakes को raise नहीं करेगा बलकि उनको एक potential enemy बना देगा suspense और mystery को plot में layers एड़ करते हुए प्लस ये वीकी को नए allies ढूनने पर मजबूर कर सकता है सायद उन जगों पर जहां उसने कभी सोचा भी नहीं था जैसे कि दूसरे super natural entities या spirit जो सरकटे के reign of terror के against हैं वेल मेरे भाई ये रही 5 धमाकेदार fan theories जो हम mystery के बारे में imagine कर सकते हैं क्या है वो सरकटे की वापसी हो वीकी के hidden powers हो या फिर एक नए super natural threats का rise देखो भाई एक चीज़ तो पक्की है अगला installment हमें बहुत कुछ देगा वैसे आपको क्या लगता है इस 3-3 में क्या होगा आपके अपने भी theories और prediction है उसको comment कर देना क्यूंकि वो भी बहुत minor रखते हैं बागी हमेशा की तरह subscribe